Hello students, good morning all of you. Subject Maths and this is your maths book. Now students open page number 25 and the topic is practice sheet मतलब worksheet. हमें ये बच्चों वर्कशीट दी गई है और इसे हमें सॉल्व करना है okay so here is a question for you. Circle the correct number in the following. देखो बच्चों यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं जिससे हमें काउंट करना है और उसके नीचे उसके नंबर्स दिए गए हैं। तो जितने ये ऑब्जेक्ट्स होंगे काउंट करने के बाद आएंगे उस नंबर पे हमें क्या बनाना है, सर्कल बनाना है। ओके सो let start. पहला ऑब्जेक्ट है हमारा ये कैंडीज, ठीक है, ये क्या है, लॉलीपॉप्स। ओके तो अभी हम इसे काउंट करेंगे, ये टोटल कितनी है, one two three four five six seven eight nine. Okay यहाँ पे टोटल कितनी कैंडीज है ये, नाइन। तो यहाँ पे नाइन नंबर कहाँ दिया है बच्चों, पहला नंबर क्या है, नाइन। ओके तो यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, सर्कल। सी नाइन नंबर में सर्कल बनाया। दूसरा क्या है, एट। ये कौन सा नंबर है, नंबर एट। तो यहाँ पे हम सर्कल नहीं बनाएंगे। फिर तीसरा नंबर कौन सा है, फाइव। ये भी नाइन, इसमें भी हम सर्कल नहीं बनाएंगे। ओके स्टूडेंट, हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्ट है कैंडल्स। ये कितनी क्या है बच्चों, कैंडल्स। अब ये टोटल कितनी कैंडल्स है इसे हम काउंट करते हैं। One two three four five six seven. Total कितनी कैंडल्स है ये, सेवन। ओके तो अभी जो नीचे थ्री नंबर्स दिए गए हैं इसमें जहां पे भी सेवन दिया होगा हम वहां पे क्या करेंगे, सर्कल बनाएंगे। तो पहला नंबर हमारा क्या है, सेवन। तो यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, सर्कल। सी देखो मैंने यहाँ पे सेवन था तो सर्कल बनाया। क्यों सर्कल बनाया, क्योंकि यहाँ पे टोटल कितनी कैंडल्स है, सेवन, इसलिए हमने सेवन नंबर पे सर्कल बनाया। अब ये कौन सा नंबर है, सेवन के बाद फाइव, यहाँ पे हम सर्कल नहीं बनाएंगे। फाइव के बाद क्या है, एट, ये भी नहीं बनाएंगे। Student, this is your homework. Okay, now we solve next question. Here is a question for you. Count the objects and write down the numerical in the box. अभी हमें क्या करना है बच्चों, ये जो ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं इसे हमें काउंट करना है और काउंट करने के बाद जो भी नंबर, मतलब जितने भी ऑब्जेक्ट होंगे वो ये बॉक्स के अंदर हमें क्या करना है, नंबर लिखना है। ठीक है, तो सबसे पहला ऑब्जेक्ट है हमारा ये मग, कॉफी मग। अब हम इसे काउंट करेंगे।
So let start. One, two, three, four. यहाँ पे टोटल कितने मग्स है बच्चों? Four. One, two, three, four. तो यहाँ पे टोटल क्या हो गया? फोर। तो ये बॉक्स के अंदर हम क्या लिखेंगे? नंबर फोर। सी स्टूडेंट, मैंने यहाँ पे नंबर फोर लिख दिया है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या ऑब्जेक्ट है? यहाँ पे ये क्या है? बहुत सारी रेड चेरीज हैं, यमी यमी टेस्टी टेस्टी। अभी हमें इसे क्या करना है बच्चों? काउंट करना है, ठीक है। तो let start. One, two, three, four, five, six, seven. यहाँ पे टोटल कितनी चेरीज है बच्चों? Seven. Again we count. One, two, three, four, five, six, seven. तो ये बॉक्स के अंदर हम कौन सा नंबर लिखेंगे? नंबर सेवन। क्यों लिखेंगे? क्योंकि यहाँ पे टोटल सेवन चेरीज है। See student, we write seven and this is your homework. Okay. So student, as this way we are circle and write numbers. So thank you bachcho. Bye bye. Take care. Be safe and stay at home.